हेलो स्टूडेंट्स, चलिए आज हम बीएसटी का टेंथ चैप्टर स्टार्ट करते हैं, जो कि है वित्तीय बाजार यानी FINANCIAL MARKET। उससे पहले क्या करते हैं, इसके पहले का जो चैप्टर हमने किया था यानी फाइनेंशियल मैनेजमेंट, उसको थोड़ा सा याद कर लेते हैं। उसमें क्या पढ़ा था हमने कि वित्त क्यों आवश्यक है, सही है, और वित्त की आवश्यकता कहाँ-कहाँ होती है। तो हमने क्या जाना कि जब किसी व्यवसाय को हम प्रारंभ करते हैं तो वहाँ से और उसके विकास के हर कदम पर हमें किसकी आवश्यकता होती है, वित्त की आवश्यकता होती है। अब हम यह जानते हैं इसके बाद कि बिना वित्त के किसी भी कार्य को करना बहुत मुश्किल है और व्यवसाय को आगे बढ़ाना तो और भी मुश्किल है। तो इसे हम यह कह सकते हैं कि वित्त जो होता है एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है किसी भी बिजनेस या ऑर्गेनाइजेशन को आगे बढ़ाने में। या कह सकते हैं जो वित्त होता है वो किसी भी व्यवसाय का आधार होता है। तो इसी कॉन्सेप्ट को आगे बढ़ाते हुए आइए हम स्टार्ट करते हैं आज का चैप्टर FINANCIAL MARKET यानी वित्तीय बाजार। अब यह दो शब्दों से मिलकर बना है, फाइनेंशियल और मार्केट यानी वित्त और बाजार। अब यहाँ पर जानेंगे कि जो वित्त हमें मिलता है वो कहाँ-कहाँ से मिल सकता है। जो फाइनेंस हम चाहते हैं या कोई बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन चाहता है कि उसके पास आए ताकि वो अपने आप को इस्टेब्लिश कर सके, यानी अपने आप को वहाँ पर बना सके, अपना जगह बना सके, अपने आप को शुरू कर सके या उस, अ, व्यवसाय की शुरुआत की जा सके और उसके बाद उसका ग्रोथ किया जा सके। तो जो वो वित्त आवश्यक है वो कहाँ से प्राप्त होगा? तो जैसे कि चैप्टर का नाम है FINANCIAL MARKET, ये जो वित्त प्राप्त होता है इस FINANCIAL MARKET से होता है। अब सवाल उठता है ये FINANCIAL MARKET होता कहाँ है? तो फिजिकल रूप से बच्चों कहीं ये विद्यमान नहीं है। जैसे कि आपने फॉर एग्जांपल डिफरेंट मार्केट सुना हुआ है, कपड़ा बाज़ार सुना हुआ है, सब्जी बाज़ार सुना हुआ है, मच्छी मार्केट सुना हुआ है। ऐसे ही अगर हम वित्त, अ, बाज़ार को देखें तो फिजिकली कहीं नहीं मिलेगा आपको। ये सारी चीज़ें कहाँ मिलती हैं? ऑनलाइन होती हैं। ये जो मार्केट होता है ऑनलाइन सस्टेन करता है और इसमें जो ट्रांजैक्शंस होते हैं, मतलब वित्त का या कोषों का आदान प्रदान होता है या जो इनमें विनियोग किया जाता है उसको किस तरीके से प्राप्त किया जाता है, ये सारे जो ट्रांजैक्शंस होते हैं वो सारे ऑनलाइन होते हैं। तो आइए चैप्टर को शुरू करते हैं और जानते हैं कि FINANCIAL MARKET किस कॉन्सेप्ट पे काम करता है और कैसे काम करता है। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि जो अर्थव्यवस्था है हमारी, उसके दो प्रमुख क्षेत्र हैं।
एक तो क्षेत्र है घरेलू और दूसरे हैं व्यावसायिक इकाइयाँ। मतलब हम इसे ऐसे भी समझ सकते हैं कि वे लोग जो अपने पास बचे हुए पैसों को क्या करते हैं, उसको निवेश करते हैं, वो लोग आते हैं घरेलू में। यानी आप और हम जैसे लोग, हम क्या करते हैं, अपने से, अपने कार्यों से या अपने दैनिक जीवन में क्या करते हैं, थोड़े-थोड़े पैसों की बचत करते हैं और उसको क्या करते हैं, उसको या तो बैंक में जमा कर देते हैं या, या फिर मनी मार्केट में लगा देते हैं, जिससे कि हमको क्या मिले, और अधिक प्रॉफिट मिले, हम प्रॉफिट अर्न करें। और एक वो इकाइयाँ होती हैं यानी व्यावसायिक इकाइयाँ जो इन पूंजियों का उपयोग करके क्या करती हैं, उनको अपने व्यवसाय में निवेश करती हैं और जैसे वो प्रॉफिट अर्न करती हैं उन प्रॉफिट में से जो परसेंटेज है वो अपने ऋणदाताओं को देती हैं या उन व्यक्तियों को देती हैं, उन लोगों को देती हैं जिन लोगों ने अपनी पूंजी को उनमें निवेश किया है। ठीक है, तो अब जैसे पता चल गया कि घरेलू और व्यावसायिक इकाइयाँ, ये दो क्या हुए, अर्थव्यवस्था के प्रमुख दो क्षेत्र हो गए। तो अब हम इसको इस तरह से भी कह सकते हैं कि घरेलू क्षेत्र से व्यावसायिक इकाइयों तक जो कोषों का विनियोग होता है वह दो तरीकों से हम समझ सकते हैं। देखो, एक तो बैंक के माध्यम से होगा। अक्सर क्या करते हैं, अब अगर फंड जो है हमारे घर पे रखा है तो क्या हम उसका सदुपयोग कर रहे हैं? नहीं, क्योंकि उसका जो वैल्यू है वो बढ़ नहीं रहा, वो उतना का उतना है। तो उसके लिए क्या करते हैं, सबसे पहले लोग क्या करते थे, उसको बैंक में डालते थे। फिर बैंक क्या करती थी, जिन लोगों की या जिन व्यावसायिक इकाइयों को इनकी आवश्यकता होती थी वो उनको लोन देती थी। तो इस तरीके से वो जो जिन लोगों ने अपना पैसा बैंक में रखा है उनको क्या मिलता था, उनको क्या मिलता था, अपने पैसे पर ब्याज मिलता था। और जो बैंक जिन लोगों को लोन देती थी उनको क्या मिलता था, फंड मिलता था, जिससे कि वह अपने प्रोजेक्ट में या अपने बिजनेस में उसको निवेश कर सके और अपने व्यवसाय को बढ़ा सके। अब एक और चीज़ सामने आई बैंक के अलावा, वित्तीय बाजार। अब ये क्यों सामने आई, क्योंकि देखिए अब मार्केट इतना वास्ट हो गया, जैसे कि आप जानते हैं बैंक में जो अपने को रिटर्न मिलता है या जो ब्याज की दर है वो जो है वो कम है। अब इन्फ्लेशन ही हमेशा ज़्यादा दिख रहा है आपको, आप इन्फ्लेशन रेट देखें वो ज़्यादा है, तो अगर उसको बैंक के ब्याज की दर से कंपेयर करेंगे तो आपको जो उसमें प्रॉफिट अर्न हो रहा है या जो लाभ मिल रहा है या ब्याज जो मिल रहा है वो कम मिल रहा है। तो लो, लोगों ने जब जाना कि अब इस किस तरीके से हम और अच्छे तरीके से निवेश कर सकते हैं जिससे कि क्या हो, हमको और अधिक मात्रा में क्या मिले, प्रॉफिट मिले या हमें और ज़्यादा मात्रा में डिविडेंड्स मिले। तो उन्होंने क्या पाया या फिर किस, क्या चीज़ें सामने आई? वित्तीय बाज़ार। यहाँ पर जब मनी लगती है, यहाँ पर जब पैसे लगाए जाते हैं, यहाँ पर जब कोषों को लगाया जाता है या निधि को लगाई जाती है, तो उससे ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में क्या मिल सकते हैं? लाभांश को प्राप्त किया जा सकता है। इसमें क्या होता है, वित्तीय बाज़ार में जो होती हैं अपने जो बचत किए गए रकम से जो सिक्योरिटीज़ हैं या प्रतिभूतियाँ इसे हिंदी में कहते हैं, उनको क्रय किया जाता है। ठीक है, पैसे देकर के सिक्योरिटीज़ को क्रय। अब ये सिक्योरिटीज़ क्या क्या हो सकती हैं? शेयर्स हो सकते हैं, ठीक है, डिबेंचर्स हो सकते हैं, बॉन्ड्स हो सकते हैं। तो ये सारी सिक्योरिटीज़ हुई। इन सिक्योरिटीज़ को क्या किया जाता है? खरीदा जाता है, क्रय किया जाता है। तो दो चीज़ें सामने आई, बैंक और वित्तीय बाजार। ये दोनों क्या हैं? ये दोनों जो है विनियोजन के दो तरीके हुए। आइए अब हम आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि वित्तीय बाजार का अर्थ क्या है। वित्तीय बाजार का अर्थ क्या हुआ कि जब घरेलू यानी हाउस होल्ड से जो वित्त है या निधि है या कोष है उसको व्यावसायिक इकाइयों तक पहुंचाने के माध्यम को हम क्या कहते हैं, या जो उसमें मध्यस्थ का कार्य करते हैं उनको क्या कहते हैं हम? वित्तीय बाजार यानी FINANCIAL MARKET कहते हैं। अब वित्तीय व्यवस्था को अगर हम समझें तो वित्त को बहुतायत वाले क्षेत्र से जहां पर उसकी आवश्यकता ज़्यादा है वहां तक जो पहुंचाने का कार्य करता है वो कौन करता है? वित्तीय बाजार करता है। ठीक है, अब इसमें क्या-क्या होते हैं? वित्त जो व्यवस्था है उस वो तीन प्रकार के होते हैं। वित्तीय व्यवस्था कैसे तीन प्रकार की हुई? जैसे कि आप बोर्ड पे देख रहे हैं, पहली व्यवस्था है वित्त बाजार, दूसरी है वित्तीय संस्थाएं और तीसरी है वित्तीय प्रतिभूतियां, यानी इसको इंग्लिश में कहेंगे FINANCIAL MARKET। ठीक है, दूसरा है फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस और तीसरा है फाइनेंशियल सिक्योरिटीज। अब ये तीनों मिलके क्या करती हैं, जो वित्त होता है जो जहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में इकट्ठा है उनको उनकी ज़रूरत की जगह पर जगह पर पहुंचाते हैं और उससे कि क्या होता है, वित्त का ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी मात्रा में इस्तेमाल किया जाता है। अब इस वित्त बाजार में एक इंस्ट्रूमेंट हम बात करेंगे वित्त संपत्ति के बारे में। अब ये वित्त संपत्ति होती क्या है? जो वित्त संपत्ति होती है वो एक प्रकार का प्रपत्र होता है जिसमें कि क्या होता है, कोषों के लिए जो जब हमको कोष चाहिए, मान लीजिए ये प्रपत्र तब डेवलप किए जाते हैं या बनाए जाते हैं और इनका निर्गमन इसलिए किया जाता है जब किसी संस्था को या किसी व्यावसायिक इकाई को अपने डे टू डे वर्क या वर्किंग कैपिटल की आवश्यकता होगी, उसकी पूर्ति के लिए इस प्रपत्र की क्या की जाती है, इस प्रपत्र को निर्गमित किया जाता है। तो बच्चों इस तरीके से हमने क्या समझा कि FINANCIAL MARKET क्या है, वहाँ पे जो अर्थव्यवस्था के जो दो प्रमुख क्षेत्र होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं, और जो वित्त बाजार है इन दोनों के बीच यानी जो घरेलू और व्यावसायिक इकाइयाँ हैं उनके बीच किसका काम करता है, इंटरमीडिएटरी यानी मध्यस्थ का कार्य करता है। उसका प्रमुख उद्देश्य क्या है कि जहाँ पर वित्त की बहुतायत है वहाँ से वित्त को लेकर के जहाँ उसकी ज़रूरत ज़्यादा है वहाँ पर उसको स्थानांतरित करना। और यहाँ पे तीन प्रमुख क्षेत्र हमने जाने, कौन-कौन से जाने? पहला प्रमुख क्षेत्र जाना वित्तीय बाजार, फिर वित्तीय संस्थाएँ और वित्तीय प्रभूतियाँ। और अब हम जानेंगे कि इससे वित्त को हम किस तरीके से परिभाषित कर सकते हैं। आइए इसके लिए हम एक परिभाषा को देखते हैं। तो सर ग्रांट ने दी है ये परिभाषा। इस परिभाषा के अनुसार वित्त बाजार ऐसा संयंत्र है जो कि उधारकर्ताओं को ऋण उपलब्ध कराता है और ऋणदाताओं को वित्त लगाने का अवसर प्रदान करता है। तो देखिए अब आप इससे यह समझ सकते हैं कि जो फाइनेंस है उसका फ्लो कैसा होता है कि जहाँ पर लोगों के पास वित्त ज़्यादा है उनको क्या कर दिया जा रहा है, उनको एक तरह का अवसर दिया जा रहा है कि वह अपने वित्त को लगाएँ और उससे डिविडेंड्स यानी लाभांश को प्राप्त कर सके। और उधार जिनको चाहिए, ऋणदाता तो वो लोग हुए जो कि वित्त को अपने लगा रहे हैं, उनको क्या दिया जा रहा है, उनको अवसर प्रदान किया जा रहा है। और उधार जिनको चाहिए उनको क्या दिया जाता है, ऋण उपलब्ध कराया जाता है या उधार उपलब्ध कराया जा सकता है, जाता है, जिससे कि वह क्या करे, अपने व्यावसायिक इकाइयों में निवेश कर सके। तो बच्चों इस तरीके से हमने वित्तीय बाजार यानी FINANCIAL MARKET के कॉन्सेप्ट को जाना और उसके डेफिनेशन को जाना। आइए अब हम वित्त की मांग एवं पूर्ति समझते हैं कि ये होती क्या है, यानी इंग्लिश में हम इसे कहते हैं demand and supply of finance. देखिए बच्चों, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, यहाँ पे एक चार्ट निर्मित है। यहाँ पे दिख रहा है वित्त का, की, का पूर्ति कक्ष, यहाँ पे दिख रहा है वित्त का मांग कक्ष। वित्त के पूर्ति कक्ष में आप देख रहे हैं कि कौन-कौन से पूर्तिकर्ताओं को लिखा गया है या सम्मिलित किया गया है। तो वित्त के पूर्ति कक्ष में हम देखें तो वित्त के पूर्ति कक्ष में जो पूर्तिकर्ता हैं वो परिवार हैं, वित्तीय संस्थाएँ हैं, व्यापारिक बैंक हैं, बीमा कंपनियाँ हैं और विदेशी विनियोजक हैं। ठीक है? और मांग कक्ष को अगर देखें तो व्यापार, उद्योग, कृषि, सरकार, ये लोग मांग कक्ष में हैं। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि वित्तीय बाजार का कार्य क्या है, उसका मुख्य कार्य यही है कि जहाँ पर वित्त ज़रूरत से ज़्यादा है वहाँ से वित्त को निकाल कर या वित्त को कहाँ स्थानांतरित किया जाएगा, जहाँ पर उसकी आवश्यकता ज़्यादा है, यानी पूर्तिकर्ता से मांगकर्ता की ओर हस्तांतरित किया जाएगा। तो यहाँ पर जो वित्त बाजार है वो वित्त को स्थानांतरित करता है, यानी क्या करता है, वो एक इंटरमीडिएटरी यानी मध्यस्थ का रोल प्ले करता है। और जब जो पूर्ति करता है अपनी निधि को या अपने पैसों को या अपने वित्त को जब यहाँ निवेश कर रहे हैं या उधार के रूप में दे रहे हैं, तो उस स्थिति में क्या होगा, उनको प्रतिफल क्या प्राप्त होगा, लाभांश या ब्याज, मतलब जो डिविडेंड्स मिल सकते हैं या फिर जो ब्याज रहती है वो मिल सकती है। तो इससे बच्चों को समझ में आता है कि वित्त की मांग और वित्त की पूर्ति किस तरीके से होती है। अब वित्त की मांग एवं वित्त की पूर्ति को समझने के बाद आइए हम देखते हैं कि जो वित्त बाजार के कार्य क्या-क्या हैं। अब देखिए, जैसे कि हम जानते हैं किसी भी देश के लिए उसकी आर्थिक व्यवस्था मजबूत होना कितना इम्पोर्टेंट है। ठीक है, अब ये आर्थिक व्यवस्था मजबूत कैसे होगी, जब उसकी व्यावसायिक इकाइयाँ मजबूत होंगी या उनके FINANCIAL MARKET जो होगा वो मजबूत होगा, उसके पास प्रॉपर फंड होगा जिससे कि कैश फ्लो प्रॉपर होगा और अगर जिन इकाइयों को वित्त की आवश्यकता है उन्हें वित्त उपलब्ध हो पाएगा। तो इस स्थिति में जो वित्त बाजार के क्या कार्य हैं, आइए हम उनको एक एक करके जानेंगे। तो जो पहला कार्य हम स्क्रीन पर देख रहे हैं वो कहता है कि बचतों को गति प्रदान करना एवं अत्यधिक उत्पादकीय प्रयोगों की ओर ले जाना, यानी mobilization of savings and channelizing into the most productive use. देखिए, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया है कि जो वित्त होता है वो जहाँ पर उसकी आवश्यकता ज़्यादा है वहाँ पर उसको स्थानांतरित किया जाता है, मतलब उसको मोबिलाइज किया जाता है। तो इससे क्या होगा, वित्त को और अच्छे तरीके से उपयोग किया जाता है और अधिक प्रोडक्टिव वे में यूज़ किया जाता है। ये वित्त बाजार का पहला कार्य हुआ। दूसरा कार्य है मूल्य खोजों में सहायक, यानी फैसिलिटेट्स प्राइस डिस्कवरी। किसी भी वस्तु या सेवा की जो मांग है और उसकी जो पूर्ति है वो उसके मूल्य को निर्धारित करती है। इसी तरह हम सिक्योरिटीज़ में भी देखें, अगर सिक्योरिटीज़ की मांग है और वो सिक्योरिटीज़ अवेलेबल हो जाती हैं तो उनका मूल्य निर्धारण करना आसान हो जाता है, उसके लिए बहुत खोजने की आवश्यकता नहीं होती है। फिर तीसरे हम बिंदु पर जाते हैं या तीसरे कार्य को देखते हैं तो तीसरा कार्य कहता है वित्तीय संपत्तियों को तरलता प्रदान करता है, provide liquidity to the financial assets. अब जब वित्तीय संपत्तियाँ जो हैं वो इजीली अवेलेबल हो जाती हैं और प्रतिभूतियाँ, जब उन प्रतिभूतियों की आवश्यकता है तब वो प्रतिभूतियाँ क्या हो जा रही हैं, अवेलेबल हो जाए, तो उस समय क्या होगा, वहाँ पे तरलता बनी रहेगी, मतलब जो कैश है वो इजीली अवेलेबल हो जाएगा। चौथा कार्य क्या होता है, लेन देनों की लागतों को कम करना, यानी reduction of cost of transaction. अब प्रतिभूतियों यानी सिक्योरिटीज़, उनका मूल्य कितना है, अब हर कंपनी की अलग प्रतिभूति होगी, तो उन प्रतिभूतियों का सही मूल्य जानना, उसके लिए बहुत मशक्क़त करने की ज़रूरत नहीं होती। ये सारी चीज़ें चूँकि ऑनलाइन अवेलेबल होती हैं तो इसमें जो कॉस्ट लगती है या जो ट्रांजैक्शन कॉस्ट लगता है वो कम लगता है, या लेन देन की जो लागत होती है वो कम लगती है। तो बच्चों इस तरीके से हमने क्या जाना कि वित्तीय बाजार के क्या कार्य हैं। आइए अब हम इसके बाद जानते हैं कि वित्तीय बाजार के प्रकार क्या हैं। तो इनमें जो होती हैं कई प्रकार के प्रतिभूतियों में यानी सिक्योरिटीज़ में व्यवहार किया जाता है। अगर हम इसको देखें जो इसका डिवीज़न होता है वित्तीय बाजार का, वो उस बेसिस पे होता है कि इसको जो भुगतान की अवधि है उसके बेसिस पे होता है। जो अगर जिन प्रतिभूतियों की यानी सिक्योरिटीज़ की भुगतान की अवधि एक वर्ष से कम है उन्हें अल्पावधि कहते हैं। उस तरह का वित्तीय बाजार पहला प्रकार होगा। और जिस तरह की प्रतिभूतियों में जो भुगतान की अवधि एक वर्ष से ज़्यादा की होगी वहाँ पे जो होगा वह दूसरे तरीके का या दूसरे प्रकार का वित्तीय बाजार कहलाएगा, जिसे, जिसमें लॉन्ग टर्म और मीडियम टर्म हम कह सकते हैं। अब जैसे कि आप इस फिगर को देख रहे हैं स्क्रीन पर, वित्तीय बाजार को दो भागों में बांटा गया है। पहला है मुद्रा बाजार और दूसरा है पूंजी बाजार। जो मुद्रा बाजार है वहाँ पर जो प्रतिभूतियों का भुगतान होता है वो शॉर्ट टर्म पीरियड में होता है, यानी एक वर्ष के अंदर। और पूंजी बाजार में जो भुगतान होता है प्रतिभूतियों पर वो एक वर्ष से ज़्यादा का होता है। इसमें मीडियम टर्म और लॉन्ग टर्म बेसिस पे क्या जा, क्या किया जाता है, भुगतान किया जाता है या इन्वेस्टमेंट किया जाता है, और उसमें जो पैसे वापस किए जाते हैं उसके लिए जो समय होता है वो एक वर्ष से पाँच वर्ष के बीच या उससे भी ज़्यादा हो सकता है। अब यहाँ पर आप जैसे इस फिगर में देख रहे हैं, पहले हम मुद्रा बाजार से स्टार्ट करेंगे। तो मुद्रा बाजार होता क्या है, जैसे कि आपने जाना कि मुद्रा बाजार जो होता है यह अल्प अवधि पे कार्य करता है, यानी इन पे जो प्रतिभूतियों के जो भुगतान की अवधि होती है वो एक वर्ष से कम होती है। तो जो भुगतान की अवधि कम होने से ये क्या होता है, ये नियर टू कैश होता है, मतलब कि इसको तुरंत कैश में कन्वर्ट कर दिया जाता है। अब ये जो मुद्रा बाजार है, अगर हम इसको एक डेफिनेशन के माध्यम से समझें तो ये डेफिनेशन कुछ इस प्रकार है जो कि रिजर्व बैंक द्वारा दी गई है। रिजर्व बैंक के अनुसार मुद्रा बाजार अल्पकालीन संपत्तियों को क्रय विक्रय करने के केंद्र होता है। ठीक है, और एक बात और, जो मुद्रा बाजार होता है वो उच्च तरल होता है और कम जोखिमपूर्ण होता है। अब उच्च तरल भी होता है और कम जोखिमपूर्ण भी होता है, ऐसे कैसे? तो उच्च तरल इसलिए होता है क्योंकि यहाँ पर जो होता है समय अवधि कम होता है और इस वजह से क्या हो जाता है, समय अवधि कम होने के कारण ये नियर टू कैश हो जाता है। अब इसका रीज़न क्या है, क्योंकि जो discount finance house of India है वो खुद इसके लिए क्या करती है, बाज़ार उपलब्ध कराती है। और कम जोखिमपूर्ण क्यों होता है? कम जोखिमपूर्ण एक तो इसके कालावधि के कारण भी होता है, क्योंकि कम समय में ही उनको भुगतान करना पड़ेगा। और दूसरी चीज़ ये होती है, जो जारी करता होते हैं वो अपने आप में वित्तीय रूप से क्या होते हैं, सुदृढ़ होते हैं। इसीलिए जो मुद्रा बाजार से जो प्राप्त धन होता है या मुद्रा बाजार के जो प्रपत्र होते हैं वो क्या होते हैं, उच्च तरल भी होते हैं और कम जोखिमपूर्ण भी होते हैं। आइए अब मुद्रा बाजार को समझने के बाद हम इनके कुछ इंस्ट्रूमेंट्स को जानते हैं कि किन किन तरह के प्रपत्रों पर कार्य किया जाता है मुद्रा बाजार में। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, जो मुद्रा बाजार है उसमें इस तरह के इंस्ट्रूमेंट्स या प्रपत्र या उपकरण को इस्तेमाल किया जाता है। पहला कमर्शियल पेपर, फिर ट्रेजरी बिल, उसके बाद आता है कमर्शियल बिल्स, फिर आता है सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट्स और इसके बाद कॉल मनी। अब हम इन सारे उपकरणों को एक एक करके समझेंगे कि ये उपकरण किस तरीके से कार्य करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कमर्शियल पेपर की, यानी जिसे हिंदी में कहते हैं वाणिज्यिक बिल। अब जैसे कि आप जानते हैं कि जो ये इंस्ट्रूमेंट्स जितने भी होंगे वो शॉर्ट टर्म होंगे और असुरक्षित प्रपत्र होंगे। तो हम इस शब्द को हर प्रपत्र के साथ लेते हुए चलेंगे, हर इंस्ट्रूमेंट्स के साथ लेते हुए चलेंगे। तो पहला, जब हम कमर्शियल पेपर की बात करते हैं या वाणिज्यिक बिल की बात करते हैं तो ये जो बिल होता है वो अल्पकालीन असुरक्षित प्रतिज्ञा पत्र होता है, यानी प्रतिज्ञा पत्र को इंग्लिश में प्रोमिसरी नोट कहते हैं। ठीक है, जो कि क्या करता है, जो प्रतिष्ठित कंपनियां होती हैं उनके द्वारा अपनी अल्पकालीन, मौसमी और क्रियाशील पूंजी की आवश्यकता को पूरी करने के लिए जारी किया जाता है और इसे इंडोर्समेंट या डिलीवरी के द्वारा दिया जाता है या स्थानांतरित किया जाता है। इसका जो मैच्योरिटी पीरियड, मैच्योरिटी पीरियड यानी परिपक्वता अवधि, इसकी जो मैच्योरिटी पीरियड होती है वो पंद्रह दिन से एक साल तक के लिए होती है। और इसका उद्देश्य क्या होगा? अब इसका उद्देश्य होता है कि जो वर्किंग कैपिटल रोज़मर्रा के कार्य के लिए जब पैसों की या वित्त की आवश्यकता होती है तो उन कार्यों की पूर्ति के लिए किस तरीके से और कैसे वित्त हम उपलब्ध करा सकते हैं। तो इन कमर्शियल पेपर्स का यूज़ उन्हीं तरह के वित्त को यूज़ करने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं या कंपनीज इस्तेमाल करती हैं। कौन सी कंपनीज? प्रतिष्ठित कंपनीज। अब जब इस तरह के काम के लिए इन प्रपत्रों का इस्तेमाल होता है तो इस तरह के कार्य को क्या कहते हैं? ब्रिज फाइनेंसिंग। बच्चा ये जो ब्रिज फाइनेंसिंग मैं आपको बता रही हूँ, अक्सर आपके क्वेश्चन में पूछा जाता है, अक्सर आपके क्वेश्चन पेपर में पूछा जाता है कि ब्रिज फाइनेंसिंग क्या होता है। तो ब्रिज फाइनेंसिंग क्या होता है? जब अपनी स्थायी संपत्तियों की आवश्यकता को पूरी करने के लिए इस तरह के प्रपत्र कौन करती हैं? प्रतिष्ठित कंपनियां जारी करती हैं, तो उसे ब्रिज फाइनेंसिंग कहा जाता है। और इनके क्रेता कौन होते हैं? जो इंश्योरेंस कंपनीज हुई, ठीक है, यूनिट ट्रस्ट हुए, बैंक हुए, ये सब क्या होते हैं? इनके क्रेता होते हैं। अब ये जो होते हैं, जो प्रपत्र होते हैं, जो सब जब सेल किए जाते हैं या बेचे जाते हैं तो किस तरह डिस्काउंट्स में दिए जाते हैं और उनको प्राप्त किया जाता है उनके पूरे दाम पर। मान लीजिए अगर हम कह सकते हैं पचास हज़ार रुपये जमा किए जा रहे हैं, लेकिन पचास हज़ार के एवज में उनको कितना जमा करना है? पैंतालीस हज़ार रुपये जमा करना है और उनको वापस कितने मिलेंगे? पचास हज़ार। तो यहाँ पे जैसे कहा जाता है, जैसे मैं कह रही हूँ कि इसे डिस्काउंट रेट में दिया जाता है। जब प्रपत्र जारी किया जाएगा, मान लीजिए पचास हज़ार का प्रपत्र है, उसे पैंतालीस हज़ार में दिया जाएगा, ठीक है, बेचा जाएगा। लेकिन जब उसे वापस लिया जाएगा तो उसे पूरा पचास हज़ार में, मतलब ये जो पचास हज़ार है वो पूरा वापस मिल जाएगा। अब अगर इसके अंकित मूल्य की बात करें, इस प्रपत्र की जो अंकित मूल्य होती है वो कम से कम पाँच लाख रुपए होती है। तो बच्चों इस तरीके से आपने कमर्शियल पेपर को समझा। अब कमर्शियल पेपर को जानने के बाद हम दूसरे जो उपकरण है उसकी तरफ चलते हैं, जैसे ट्रेजरी बिल या राजकोषीय बिल कहते हैं। ये क्या होता है? आरबीआई के द्वारा इशू किया जाता है, किसके बिहाफ में? सेंट्रल गवर्नमेंट के ही बिहाफ में, जो कि अपने दैनिक जीवन के खर्चों में, दैनिक रोज़मर्रा के खर्चों में, जो सेंट्रल गवर्नमेंट को जो छोटे-छोटे खर्च होते हैं उनके हिसाब से, उसके लिए जब फाइनेंस की रिक्वायरमेंट होती है तब ये जो प्रपत्र है वो आरबीआई द्वारा इशू किए जाते हैं। और ये जो प्रपत्र होते हैं कम से कम कितने हज़ार के होते हैं? पच्चीस हज़ार के होते हैं या उनके गुणक के रूप में होते हैं। इसे ज़ीरो कूपन बॉन्ड भी इसलिए कहते हैं क्योंकि इसमें जो आ, हमको इनकम होती है ज़ीरो लेवल की होती है, इसलिए इसे ज़ीरो कूपन बॉन्ड कहते हैं। लेकिन अब इसमें इनकम कैसे होगी, अगर इसमें फ़ायदा कैसा होगा, इसमें भी फ़ायदा जो होता है कटौती के बेसिस पे और नीलामी के बेसिस पे होता है, जिसे हम इसे समझने के बाद आगे समझेंगे। और इसका जो कालावधि होती है यानी टाइम पीरियड होता है 91 डेज से लेकर के 364 डेज में किया जाता है। व्यवहार के एक प्रकार को देखें तो इसको इस तरीके से भी समझ सकते हैं कि जब एक लाख अंकित मूल्य का जो प्रपत्र है अगर उसे 91 डेज के लिए ट्रेजरी बिल 95,000 में जारी किया जाता है तो इससे आप क्या समझेंगे कि जो ऋणदाता है वो 95,000 दे करके एक लाख रुपए अर्जित कर सकता है। तो ये कटौती हुई। नीलामी के समय किया क्या जाता है कि नीलामी नीलामी के समय जो आरबीआई होता है वह विभिन्न समाचार पत्रों में क्या करता है कि वह नीलामी के लिए टेंडर आमंत्रित करता है और जो टेंडर जिन लोग जो इंटरेस्टेड पर्सन्स होते हैं वो उसके लिए जाते हैं और इस तरीके से क्या होता है वहाँ पर जो अर्जन होता है, किस तरह वित्त को प्राप्त किया जा सकता है, वो कार्य इन दो रूप में होता है या दो तरह के व्यवहार करके प्राप्त किया जाता है। तो बच्चों इस तरीके से हमने मुद्रा बाजार के दो उपकरणों को जाना है। पहला है कमर्शियल पेपर यानी वाणिज्यिक बिल और दूसरा है ट्रेजरी बिल यानी राजकोषीय बिल। अब हम बात करते हैं कमर्शियल बिल की यानी वाणिज्यिक बिल। आपने इससे पहले जो पहला कमर्शियल बिल के बारे में जाना वह था कमर्शियल प्रपत्र, जिसे कि जो विशिष्ट कंपनियां हैं या जो पहले से क्रेडिबल इंडस्ट्रीज़ हैं या व्यावसायिक कंपनियां हैं वो लोग जारी करती हैं। ये जो कमर्शियल बिल होती हैं एक तरह का बिल ऑफ एक्सचेंज होती हैं, जैसे कि आपने क्लास एलेवेंथ में पढ़ा हुआ है। यह एक अल्पकालीन इंस्ट्रूमेंट या उपकरण की तरह कार्य करती हैं। इनकी जो कालावधि होती है वो 90 दिनों की होती है। यह जो पत्र जो लिखा जाता है वो विक्रेता द्वारा लिखा जाता है और क्रेता द्वारा स्वीकार किया जाता है। अब क्रेता द्वारा जब इसे स्वीकृति दे दी जाती है तो वो प्रपत्र किसके पास आ जाता है? वो प्रपत्र विक्रेता के पास वापस आ जाता है। इससे क्या होता है, जो विक्रेता होता है, ठीक है, उसे क्या मिल जाता है, उसे धन मिल जाता है या कोष मिल जाता है, और जो क्रेता होता है उसे क्या मिल जाता है, उसे जिस वस्तु की आवश्यकता है, जिसके लिए प्रपत्र लिया गया है या उसको स्वीकार किया गया है, वह वस्तु से मिल जाती है। तो यह था कमर्शियल बिल यानी वाणिज्यिक बिल।
अब हम आगे बढ़ेंगे अपने चौथे इंस्ट्रूमेंट यानी उपकरण की ओर मुद्रा बाजार के, वह है कॉल मनी या मांग मुद्रा। अब जो कॉल मनी होता है, जैसे कि मैंने बताया कि ये सारे इंस्ट्रूमेंट्स जो होंगे शॉर्ट टर्म यानी अल्पकालीन होंगे और रिस्की होंगे। तो ये जो होता है, इनमें जो प्रपत्र होते हैं वो इंटर बैंक यानी इंटर बैंक ट्रांजैक्शंस के थ्रू होते हैं, मतलब एक बैंक के द्वारा दूसरे बैंक को भेजा जाता है। ये किस लिए किया जाता है? क्योंकि बैंक को क्या करना पड़ता है, अपना सी आर आर मेंटेन करना पड़ता है। अब सी आर आर क्या होता है? कैश रिजर्व रेशियो, ये मेंटेन करना, मतलब एक बैंक के पास इतना कैश रिजर्व होना चाहिए हमेशा। अब क्या होता है, जैसे मान लीजिए किसी बैंक ने किसी को लोन दे दिया, तो मान लीजिए उसके पास जो कैश होना चाहिए जितना सेंट्रल गवर्नमेंट ने या आरबीआई ने डिसाइड किया हुआ, सॉरी आरबीआई ने डिसाइड किया हुआ है, अगर वो कम हो गया, क्योंकि ये रेगुलेटरी फ्रेमवर्क है यानी जो नियामक ढांचा बना हुआ है, अगर उससे कम हो गया तो उस पर पेनल्टी लग सकती है बैंक को, ठीक है। तो इसके लिए क्या होता है, जो एक बैंक होता है एक से पंद्रह दिनों के लिए क्या कर सकता है, मतलब ये ड्यूरेशन बता रही हूँ मैं, एक से पंद्रह दिनों के लिए क्या कर सकता है, दूसरे बैंक से ये प्रपत्र इशू करके यानी कॉल मनी इशू करके क्या कर सकता है, उस वित्त को प्राप्त कर सकता है। और इसका जो मैच्योरिटी पीरियड मैंने जैसे बताया एक से पंद्रह दिन का होता है। और जो इंटरेस्ट पे किया जाता है एक बैंक से दूसरे बैंक, बैंक को इस प्रपत्र के द्वारा, उसे हम कॉल रेशियो कहते हैं, यानी जैसे जिसे इंग्लिश में कॉल रेशियो कहते हैं और हिंदी में मांग अनुपात कहते हैं। तो बच्चों ये हुआ चौथा कॉल मनी इंस्ट्रूमेंट। अब हम अंतिम इंस्ट्रूमेंट की ओर चल रहे हैं मुद्रा बाजार के, वह है सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट, जिसे इंग्लिश में शॉर्ट में सीडीज भी कह सकते हैं। यह भी एक शॉर्ट टर्म फाइनेंसिंग इन्वेस्टमेंट होता है। ये जो होता है कमर्शियल बैंक्स के द्वारा जारी किया जाता है और इसका जो ड्यूरेशन होता है वो 91 डेज से लेकर के वन ईयर तक का होता है। और ये जो होता है जो कंपनियां होती हैं इन दूसरी कंपनियों को इशू करती हैं। अब जैसे आप देख रहे हैं, जो मैंने सबसे पहले कमर्शियल यानी बिल यानी जो वाणिज्यिक प्रपत्र की बात की, उसमें मैंने बात किया जो क्रेडिबल इंस्टीट्यूशंस होते हैं या जो पहले से धनाढ्य हैं, जिनका अपना अपना एक अलग से ब्रांड नेम है, वो ये प्रपत्र इशू करते हैं। फिर मैंने आपको ट्रेजरी बिल की बात की, वहाँ पर आरबीआई ये प्रपत्र इशू करता है। फिर मैंने आपसे कमर्शियल बिल की बात की, उस उसमें क्या किया, ये जैसे शॉर्ट टर्म इंस्ट्रूमेंट्स थे, इसमें जो बात हुई, ये बिल ऑफ एक्सचेंज हुए। और जब मैंने कॉल मनी की बात की तो ये बैंक जो है, इसमें क्या होते हैं, बैंक दूसरे बैंक के लिए कैश रिजर्व रेशियो मेंटेन करने के लिए इन प्रपत्रों या इन इंस्ट्रूमेंट्स को जारी करते हैं। और जब मैंने सर्टिफिकेट्स ऑफ डिपॉजिट्स की बात की तो यहाँ पे जो कमर्शियल बैंक्स होती हैं वो अपने छोटे-छोटे जो होते हैं वर्किंग कैपिटल या day to day working capital पे कार्य करने के लिए या उसको प्राप्त करने के लिए इस तरह के प्रपत्र को या सीडीज़ को जारी करते हैं। तो बच्चों, इस तरीके से हमने पांचों इंस्ट्रूमेंट्स को डिटेल में जाना है। आइए अब हम सीडी यानी कैश ऑफ डिपॉजिट्स और एफडी के बीच के अंतर को जानते हैं।
जमा प्रमाण पत्र और स्थायी जमा के बीच अंतर। Difference between certificate of deposit CD and fixed deposit FD. अंतर का आधार पहला लेते हैं विनिमय साध्य यानी नेगोशिएबल। अगर सीडी में देखें तो ये स्वतंत्र रूप से विनिमय साध्य होते हैं और एफडी में देखें तो ये स्वतंत्र रूप से विनिमय साध्य नहीं होते हैं। इसके पश्चात हम दूसरा अंतर का आधार अवधि लेते हैं यानी टाइम और पीरियड। तो सीडी में देखते हैं कि ये 91 दिनों से एक वर्ष की अवधि के लिए जारी किए जाते हैं और स्थायी जमा पत्र यानी एफडी में अगर देखें तो स्थायी जमा न्यूनतम 14 दिनों के लिए जारी किए जा सकते हैं तथा अधिकतम कोई सीमा नहीं है। तीसरा अंतर का आधार कटौती यानी डिस्काउंट लेते हैं। तो सीडी में देखें ये प्रपत्र वास्तविक जमा राशि पर कटौती काट कर जारी किए जाते हैं और एफडी में ये वास्तव में जमा की गई राशि के लिए जारी किए जाते हैं।